हेलो एवरिवन, वेल्कम तो जेवी यूट्यूबर मुझे बहुत सारे कमेंटार लें कि मैं हमें ओईली स्किन के लिए स्पेशली फेसोस बताई है जो हम घर पर आसानी से बना सकते हैं जिसे जो हमारे एकने की समझा है, पिंपल की समझा है या हमारे स्किन पर बहुत जज़ा ओईल निकलता है तो किस तरह से हम इस ओईल को कंड्रॉल कर सकते हैं और इस वेसोस को आप बना कर और हमें बताए इस रेमेडी को जिससे जो हमारे एकने विंपल की समझा को हम दूर कर सकते हैं तो मैंने पिछली वीडियो में बताया था सिर्फ फेस्वास बनाने के बारे में अब आपको बताओंगी ओईली स्कीन के फेस्वास आपको किस तरह से बनाना है वो भी घर पाई यह बहुत ही आसान है बनाना आप असानी से अपने घर में किचन की जो चीजें उन से आप इस इसको बना सकते हैं और अपने पिंपल की समश्या है एकने की समश्या है यह अगर बहुत जड़ा ओयल निकलता है इन सारी प्रोब्रम से आप चुटकारा पा सकते हैं तो चलिए इस तरह से सबसे पहले हम ले लेंगे बावल अम मैं इसमें जो मिलाने जा रही हूं चीज व उसके ओल को पूरी तरह से निकाल देगा तो हम यहां पर एक चमबच यह आटा ले लेंगे मूँ के अंदर ऐसे बुण होती है जो आपकी स्किन वाइटनिंग का काम करता है और आपकी स्किन पर जो भी ऑई है उसको पूरी तरह से निकाल देता है तो फ्रेंट्स इसमें हम ये मूँका आटा ले लिया है अब हमें इसमें जो दूसरी चीज मिलाने जा रही है वो है एक पिंच हल्दी आपको सिर्फ इसमें एक चुटकी हल्दी ही मिलानी है आपको ज़्यादा हल्दी एड महीं करनी है तो यहाँ पर देखिए मैंने एक चुटकी हल्दी लगाई है क्योंकि अगर आप ज़्यादा हल्दी मिलाते हैं तो क्या है कि उस पर आपकी स्किन पर येलो कलर है वो छोड़ जाता है तो आपको हल्की सी जो हल्दी है वो मिलानी है तीसरी चीज इसमें मैं एड करूँगी गुलाब जल तो आप इसमें गुलाब जल मिला सकते हैं क्योंकि अगर ओइली स्किन के लिए गुलाब जल होता है वो बेस्ट होता है तो आपको इसके अंदर मिलाना है गुलाब जल तो हम इसमें गुलाब जल मिला लेते हैं जो मैंने बताया है यहाँ पर मौगी डाल का पाउडर हो यह हल्दी आप इसको एक डबे में स्टोर करके अपने नहाने जाते हैं तब आप वहां रख सकते हैं इसको ताकि नहाने जाते वक्त आप इसमे पानी भी मिलाकर पने चहरे को साफ कर सकते हैं लेकिन मैं आपको कहूँँए, अगर आप गुलाब जल मिलाते हो तो इसका जो असा है वो जदा आपको बेनिफिट मिलता है Friends तो अगर आप थोड़ी से आज़्ची हो Friends तो आप पानी मिला सकते हो क्योंकि आगार आप इसको बात रों में रख सकते हो जब भी नाने जाते हो स्टोर के लिए फ्रेंड्स लेकिन अगर आप गुलाब जल मिलाते हो तो इसका आपको बेनिफिट बहुत अच्छा मिलेगा फ्रेंड्स इसलिए मैं सजिस सिर्फ ये गुलाब जल ही करूँगी तो हम इसमें गुलाब जल एड़ कर लेंगे तो ये देखिए इस तरह से इसके अंदर मैंने गुलाब जल एड़ करें गुलाब जल के स्मेल है वो बहुत ही अच्छी होती है फ्रेंड्स ओयली स्किन के लिए तो ये बहुत थी अमेजिंग फेस्वोस है आप इसको ट्राइ अच्छी और ट्राइ करने के बाद आप देखेंगे पंदरा दिन के अंदर जो भी एक्ने पिंपल की जो भी प्रोग्लम है आपकी वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी फ्रेंड्स ओर आपकी जो स्किन के अंदर बहुत ज़्यादा ओयल निकलता है वो भी पूरी तरह से ठी अच्छा सा पेश्ट हम बनाकर एड़ि कर लिए तेक सकते ही इस तरह से मिलाना है तो यह हमारा ओली स्किन के लिए सपैसिली फेशोंस बन कर रैड़ि होगया है या स्किन को गोरा करने के सासाथ ओयल बूब हराइगार वाराप की जो भी एक्ने पिंपल की समझ है उसको दूर करेगा फ्रेंट्स आप चाहिए तो नाहने से पहले इसको आप फेश वोश की तरह यूज़ कर सकते हैं या इसका फेस पैक भी बनाकर आप लगा कर उसके बाद अपना चेहरे दो सकते हैं वो आप अपने हिसाब से आपको ज़से ठीक ल लीजिए तो मैंने इस तरह से जिस तरह से मसाज किया उसी तरह से आप इसको एकदम कर लेजिए आप अपने चेहरे पर और अपने हातों पर इसको अप्लाई कर सकते हैं और अपने पैरों पर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं इससे आपकी स्किन का कलर फैर होगा और आपकी तो मैं ने अपने चहरे को अच्छी तरह से दो लिया और एक दम अपने चहरे को देखिए साफ कर लिया इससे जो भी मेरे श्किन पर वह पूरी तरह से निकल गया यह बहुत इंफेक्टिव फेशोस है आप इसको ट्राय किजिए गो जो बिटियो पिंपल की समझ अगर आपक विल्य सबसे बहले आप देखो थैंक यू दोस्तों